नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे टेक्निकल अप्लाई से यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको माइक्रोवेव की वायरिंग के बारे में समझाया था। तो उसमें दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कमेंट मुझे आए थे कि यहाँ पर जो न्यूट्रल और फेस दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वायर पर, ये वाली जो वायर है यहाँ पर, इस पर तीन वायर लगी हुई हैं। तो यहाँ पर न्यूट्रल और फेस दोनों दिया होता है। तो उसके बारे में मैं आपको डिस्कस करूँगा ये क्यों दिया होता है, उसका वर्किंग क्या है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँगा यहाँ पर न्यूट्रल फेस आ भी रहा है या नहीं आ रहा। तो सबसे पहले हम ये चीज़ चेक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मेन वायर यहाँ से आ रही है, ये सीधा इसके अंदर यहाँ पर चली गई और यहाँ से ये न्यूट्रल फेस जो है बाहर आ गया है इस जगह से। तो यहाँ पे हम चेक करेंगे, ये जो फेस है इसको हम फेस मानेंगे, फेस सीधा इसमें चला गया हमारे थर्मोस्टेट के अंदर। तो थर्मोस्टेट से ये बाहर निकला यहाँ पर ब्लैक वायर से, तो सीधा यहाँ पर हमारी जो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो वायर है सीधा यहाँ पे कनेक्ट हुई हुई है इसमें। ओके, तो यहाँ पर फेस आया। तो जब ये स्विच हमारी बंद हो गई, जैसे हम गेट को बंद करेंगे तो स्विच बंद हो जाएगी, फेस आगे चला जाएगा। आगे जाकर ये सीधा सीधा हमारा जो फेस है यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वायर जा रही है सीधा यहाँ पर हमारे इस पॉइंट पर जा रही है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने वायरिंग के साथ कुछ भी छेड़छाड़ नहीं की है, जो कंपनी ने वायरिंग दी है वही मैं वायरिंग से आपको समझा रहा हूँ। तो यहाँ पे फेस आ गया है। तो जैसे ही हम इस गेट को बंद करेंगे तो ये फेस जो है इस यहाँ से आगे चला जाएगा सेंटर में से। तो जैसे हम फेस यहाँ गेट को ओपन करेंगे तो ये दोनों पॉइंट आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, ये दोनों वाले। तो फेस जब खुलेगा तो फेस इसमें चला जाएगा और जब गेट बंद होगा तो फेस इसमें चला जाएगा। तो ठीक है, तो इससे आगे हम देखते हैं। तो आगे इसकी जो वायरिंग वर्किंग जो होती रहेगी। तो अब फेस तो यहाँ पर पहुँच गया हमारे इस पॉइंट पर। अब न्यूट्रल हम चेक करेंगे। तो न्यूट्रल दोस्तों यहाँ से स्टार्ट हुई है, न्यूट्रल जो है यहाँ से स्टार्ट होकर सीधा हमारी गई इस स्विच के अंदर। तो यहाँ से अब देख सकते हैं वायर कनेक्ट है आपस में। तो ये सीधी जो वायर है यहाँ से आप देखेंगे तो इसी पॉइंट पे चली गई है। तो आप देख सकते हैं न्यूट्रल और फेस दोनों ही स्विच पे आ चुका है। तब इसकी वर्किंग क्या है, क्यों इन्होंने ऐसा किया हुआ है कि यहाँ पर फेस भी दे दिया और न्यूट्रल भी दे दिया। तो सिंपली दोस्तों मैं आपको समझाना चाहता हूँ इसका मेन कारण क्या है। जैसे कि कभी हमारी ये स्विच अगर ख़राब हो जाती है तो जैसे कि अगर प्रॉपर वर्किंग हो रही है तो ये स्विच हमारी ओके है, उस कंडीशन में क्या होगा, जब भी हम गेट को खोलेंगे, गेट को खोलेंगे तो स्विच ये हमारी बंद हो जाएगी, तो फेस जो है यहाँ से आगे जाना बंद हो जाएगा, तो फेस यहाँ पर पहुँचेगा ही नहीं, इस पॉइंट पर पहुँचेगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ से फेस जो है कट जाएगा, तो यहाँ पर फेस नहीं पहुँचेगा। तो इस कंडीशन में कोई भी शॉर्ट सर्किट वगैरह नहीं होगा। तो बाई चांस कभी ये स्विच हमारी बाई चांस ये ख़राब हो जाती है, मान लीजिए स्विच ये ख़राब हो गई है, ये शॉर्ट हो गई है और ये आपस में इसका जो पॉइंट है आपस में जुड़ गया है पक्का ही, चाहे इसको हम खोलें गेट को चाहे बंद करें, ये स्विच हमारी है ऑन ही रहेगी। तब क्या होगा, तब ये फेस चला जाएगा आगे। तो यहाँ से neutral आ गया, यहाँ से फेस आ गया, और जब ये इसको दरवाजे को हम खोलेंगे तो ये कनेक्ट हो जाएगा और हमारा जो जो फ्यूज़ होता है मेन पे लगा हुआ फ्यूज़, ये उड़ जाता है। इसका कारण क्या है, इन्होंने ऐसा क्यों बनाया है, उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे जब भी हम माइक्रोवेव में, जैसे हम माइक्रोवेव को यूज़ कर रहे हैं, तो माइक्रोवेव को डोर को बंद करेंगे तो माइक्रोवेव हमारा ऑन हो जाता है। जब माइक्रोवेव के डोर को हम खोलते हैं तो ऑटोमेटिकली ये ऑफ हो जाता है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, जब ये स्विच ख़राब हो जाएगी तो माइक्रोवेव जब इसको डोर को ओपन करेंगे तो माइक्रोवेव जो है बंद नहीं होगा। आप देख सकते हैं माइक्रोवेव बंद नहीं होगा। तो अगर ये यहाँ पे neutral फेस नहीं दिया होगा तो माइक्रोवेव हमारा ऑन ही रहेगा। तो जैसे हम इसके अंदर हाथ डालेंगे तो हमारे हाथ के जलने के कारण बन जाएगा ये, क्योंकि अंदर हीट हीट रहेगी और माइक्रोवेव चलता रहेगा। इसलिए इन्होंने ये सेफ्टी फीचर बनाया हुआ है। जब भी हम डोर को ओपन करेंगे, अगर स्विच ये ख़राब होगी तो यहाँ से शॉर्ट सर्किट होके माइक्रोवेव ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। तो हमारी जो सेफ्टी फीचर है, हमारा हाथ जो है जलने से बच जाएगा, इसलिए ये सेफ्टी फीचर दिया होता है। तो इसके अलावा अगर आपका कोई भी आपका क्वेश्चन है इस रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, उसका मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। आशा करता हूं कि ये आपको जो टेक्निक है वो समझ आ, आ, आ गई होगी क्यों क्यों इसने यहाँ पर neutral फेस दिया हुआ है। तो हमारी इस वीडियो को दोस्तों लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.